हेलो फ्रेंड्स, A B M P यूट्यूब channel means ANUBHAV BIO MATERIAL POINTS यूट्यूब चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में यूपी बोर्ड एग्जाम 2020-2021 के very most important question study करेंगे। यह वीडियो कक्षा 12 के विद्यार्थियों के लिए है। इसमें आप देख रहे हैं आपका पहला क्वेश्चन दिया गया है, संसार की सबसे पहली परखनली शिशु कौन सी है? तो इसमें आपके पास में चार विकल्प हैं और आप हाँ गेस कर चुके होंगे आपके अकॉर्डिंग कौन सा विकल्प सही है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसमें आपका पहला विकल्प है, विकल्प नंबर ए दिया गया है दुर्गा, बी नंबर दिया गया है लक्ष्मी, सी नंबर काल, काली, डी नंबर दिया गया है लूसी जॉय। तो इसमें आपका विकल्प नंबर डी सही होता है, लूसी जॉय। यह जो है संसार की सबसे पहली परखनली शिशु
है। सेकंड क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर दिया गया है दो, प्रतिरक्षा तंत्र के जनक हैं। इसमें आपके पास चार विकल्प हैं, कौन सा विकल्प सही है? यदि इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। इसमें चार विकल्प दिए गए हैं। ए नंबर पर है आपका एडवर्ड जेनर, बी नंबर पर है फ्लेमिंग, सी नंबर पर है वॉटसन, डी नंबर पर है मॉर्गन। तो इसमें कौन सा विकल्प सही है? आपका विकल्प नंबर ए सही है, एडवर्ड जेनर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन में देख रहे हैं आप, भारत की प्रथम परखनली शिशु है। तो अभी तक आपने पढ़ा संसार की सबसे पहली परखनली शिशु। अब यहाँ पर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, भारत की प्रथम परखनली शिशु कौन सी है? तो इसमें आपके पास में चार विकल्प हैं, इनमें से कौन सा विकल्प सही है आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। तो इसमें आप देख रहे हैं पहला विकल्प है काली, बी विकल्प दिया गया है दुर्गा, सी विकल्प दिया गया है लक्ष्मी, डी विकल्प दिया गया है लूसी जो है। तो यहाँ पर भारत की बात की जा रही है तो भारत की परखनली जो है, भारत की प्रथम परखनली शिशु जो है दुर्गा है, अर्थात विकल्प नंबर बी सही होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर दिया गया है, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है। तो आपके पास में चार विकल्प हैं, इसमें कौन सा विकल्प सही है हमें कमेंट करके बताएं। पहला विकल्प दिया गया है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, बी नंबर दिया गया है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, सी नंबर गिर राष्ट्रीय उद्यान, डी नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान। तो इसमें आपका विकल्प सही होता है ए जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव दिया गया है जरायुजता होती है। तो जरायुजता किसको कहते हैं? जरायुज ऐसे जीवधारी होते हैं जो शिशुओं को जन्म देते हैं, तो ऐसे जीवधारी जरायुज कहलाते हैं और इसके इस लक्षण को जरायुजता कहते हैं। तो हम बात करते हैं कि जरायुजता किसमें पाई जाती है। तो यहाँ पर पहला विकल्प दिया गया है जलोद्भिद, बी दिया गया है मरुद्भिद, सी दिया गया है लवणोद्भिद, डी दिया गया है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें कौन सा विकल्प सही है? यदि आपको इसका आंसर पता है तो हमें कमेंट करें।
और इसका जरायुजता होती है। तो इसमें आपका विकल्प सही होता है विकल्प नंबर सी, लवण उद्भिद। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, आविष जीन्स है। तो इसमें आविष जीन्स कौन सा है? यदि इसका आंसर आपको पता है तो आप कमेंट करें। इसमें आपके पास में चार विकल्प हैं। पहला विकल्प है protein, B cry, C tri, D alpha protein. तो इसमें आपका विकल्प नंबर सही होता है बी, क्राई प्रोटीन्स। जो क्राई प्रोटीन्स है यह आविष जो टॉक्सिक सबस्टेंस होता है जिसे हम इंसेक्टिसाइड कहते हैं, इसका स्राव करता है और इसीलिए वह फसल की पत्तियों को खाने से कीट नष्ट हो जाते हैं। तो आपका विकल्प सही होता है बी, क्राई प्रोटीन्स। क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, बायोटेक्नोलॉजी जिसको जैव अभियांत्रिकी, जीन इंजीनियरिंग भी कहते हैं, इसका उपयोग कहाँ कहाँ होता है? तो आपके पास में चार विकल्प हैं। यदि इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट करें। इसमें आपके पास चार विकल्प हैं, कृषि में, चिकित्सा में, डेयरी में, सभी में। तो आपको बताना है जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग आप कहाँ कहाँ कर सकते हैं। तो आपका विकल्प सही होता है विकल्प नंबर डी, सभी में। जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग हम इन सभी जगहों पर कर सकते हैं, अर्थात विकल्प आपका डी सही है, सभी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर एट, हार्बेरियम है या हार्बेरियम किससे संबंधित है? तो इसमें आपके पास में चार विकल्प हैं। यदि इसका आंसर आपको पता है तो आंसर कमेंट करें। ए नंबर दिया गया है जंतु संग्रहालय, बी दिया गया है पौध संग्रहालय, सी दिया गया है अवशेष संग्रहालय, डी दिया गया है मृदा संग्रहालय। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हार्बेरियम किसे कहते हैं। हार्बेरियम पौधों का संग्रहालय करना कहलाता है। तो इसलिए आपको क्या लग रहा है कौन सा विकल्प सही होगा, अब आप जान गए होंगे। विकल्प नंबर आपका बी सही होता है, पौध संग्रहालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन दिया गया है, सामाजिक कीट किसे कहते हैं या सामाजिक कीट क्या है? तो सामाजिक कीट किसको कहते हैं? जिसमें एक सिस्टमेटिक ढंग से लेबर डिवीजन होता है, कार्य विभाजन होता है, उसे हम सामाजिक कीट कहते हैं। तो इसमें जो आप मधुमक्खी का नाम सुने होंगे, मधुमक्खी एक सिस्टमेटिक ढंग से अपना जीवन यापन करती है और एक निश्चित मधुमक्खी को एक निश्चित कार्य दिया जाता है जो कि अपने कार्य को पूरा करती है। तो यहाँ पर आपके पास में चार विकल्प हैं, उनमें से आपको कौन सा आंसर सही लगता है कमेंट करें। इसमें आपका विकल्प सही होता है बी, मधुमक्खी। मधुमक्खी एक सामाजिक कीट है जो सोशल ऑर्गेनाइज करती है। इसकी हिस्ट्री के बारे में, इसकी लाइफ साइकिल के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो के अंत में कमेंट करें। तो क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर दस दिया गया है, रेशम कीट के कोकून से कितना धागा प्राप्त होता है? तो हम बात करते हैं कि रेशम कीट से क्या प्राप्त होता है, रेशम कीट का जंतु वैज्ञानिक नाम क्या होता है। तो रेशम कीट का जंतु वैज्ञानिक नाम बॉम्बिक्स मोराई होता है और रेशम कीट के कोकून से रेशम का धागा प्राप्त करते हैं और एक कोकून से एक हज़ार गज लंबा धागा प्राप्त होता है। तो इसमें आपका विकल्प सही होता है विकल्प नंबर ए एक हज़ार। तो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह दिया गया है, कद्दू किस प्रकार का फल है? तो इसमें आपके पास में चार विकल्प हैं, यदि इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट करें। ए नंबर दिया गया है पेपो, बी दिया गया है पोम, सी दिया गया है हिस्पेरिडियम, डी दिया गया है बेलेस्टा। तो इसमें आपको हम बताते हैं कि बी नंबर जो है पोम सेब आता है, हिस्पेरिडियम नींबू संतरा, डी बेलेस्टा जो बेल आता है। तो ए नंबर आपका बच जाता है पेपो। तो कद्दू आपका पेपो फल है। कद्दू, खीरा, ककड़ी, लौकी ये सभी आपके पेपो प्रकार के फल कहलाते हैं, अर्थात विकल्प नंबर ए सही होता है पेपो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, बिना निषेचन के फल बनना कहलाता है। तो इसमें आपके पास में चार विकल्प हैं, कौन सा विकल्प सही है? यदि आपको आंसर इसका पता है तो कमेंट करें। पहला विकल्प देख रहे हैं अनिषेक फलन, बी नंबर दिया गया है अनिषेक जनन, सी नंबर दिया गया है जीनोगैमी, डी दिया गया है एनिमोफिली। तो इसमें आपके पास में दो विकल्प आप सोच रहे होंगे, विकल्प नंबर ए अनिषेक फलन, बी अनिषेक जनन। तो इसमें आपका लेकिन यहाँ पर सही होता है विकल्प ए अनिषेक फलन, क्योंकि अनिषेक जनन जंतुओं में होता है और यहाँ पर बात की गई है बिना निषेचन के फल निर्माण की। तो विकल्प आपका ए सही है, अनिषेक फलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तेरह, द्विनिषेचन क्रिया होती है या द्विनिषेचन किसे कहते हैं या किसमें होती है? तो द्विनिषेचन क्रिया किसमें होती है, यदि आपको पहले से इसका आंसर पता है तो हमें कमेंट करें। इसमें आपके पास में चार विकल्प हैं। ए नंबर पर दिया गया है ब्रायोफाइट्स में, बी दिया गया है शैवाल में, सी दिया गया है आवृत बीजी में, डी दिया गया है अनावृत बीजी में। तो द्विनिषेचन की क्रिया होती है आवृत बीजी में, विकल्प आपका सही होता है सी नंबर। क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह दिया गया है, बहुभ्रूणता की खोज किसने की? तो इसमें आपके पास में चार विकल्प हैं, कौन सा विकल्प सही है? यदि इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं।
पहला विकल्प दिया गया है Leeuwenhoek, B Maheshwari, C Winkler, D Cooper. तो बहुभ्रूणता की खोज एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने की थी। मीन्स विकल्प आपका सही होता है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, स्त्री के अंडे का निषेचन कहाँ होता है? तो आपके पास में चार विकल्प हैं, यदि इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट करें। यहाँ पर देख रहे हैं पहला विकल्प दिया गया है फैलोपियन ट्यूब में या फैलोपियन नलिका में, बी गर्भाशय में, सी यूरेटर में, डी यूटेरस में। तो आपका विकल्प सही होता है विकल्प number A fallopian tube, means fallopian नलिका में स्त्री के अंडाणु का निषेचन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह दिया गया है, द्विसंकर टेस्ट क्रॉस का अनुपात है। तो इसमें आपका कौन सा विकल्प सही है? आपके पास में चार विकल्प दिए गए हैं, यदि इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट करें। पहला विकल्प दिया गया है तीन अनुपात एक, दूसरा दिया गया है एक अनुपात एक, सी नंबर दिया गया है नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक, डी नंबर दिया गया है एक अनुपात एक अनुपात एक अनुपात एक। तो इसमें विकल्प आपका सही होता है विकल्प नंबर सी, नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, आरएनए कितने प्रकार का होता है? तो यहाँ पर आपके पास में चार विकल्प की तरह शब्द दिए गए हैं, लेकिन यह विकल्प नहीं है। यहाँ पर क्वेश्चन बताया गया है आरएनए के कितने प्रकार होते हैं। तो यहाँ पर आरएनए जो है वह चार प्रकार का होता है। कौन सा इसमें ए नंबर पर देख रहे हैं एमआरएनए, बी नंबर पर देख रहे हैं आरआरएनए और सी नंबर पर टी अथवा एसआरएनए दिया गया है। डी जो है जिसे हम चौथा आरएनए कहते हैं वो आपका है वायरल आरएनए। तो इस प्रकार से आपके टोटल जो है चार प्रकार के आरएनए होते हैं। आरएनए का जो है पूरा नाम क्या होता है? राइबो न्यूक्लिक अम्ल। और इसमें शर्करा की बात कही जाए तो इसमें राइबोज शर्करा पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह, रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज एंजाइम के खोजकर्ता हैं। तो इसमें यदि आपको आंसर पता है तो कमेंट करें। इसमें आपके पास चार विकल्प दिए गए हैं। पहले ए नंबर पर लिखा हुआ है वर्नर अर्बर, बी नंबर दिया गया है कार्ल अर्बर, सी नंबर दिया गया है जे अर्बर और डी नंबर पर दिया गया है लिने अर्बर। तो इसमें कौन सा विकल्प सही है? विकल्प नंबर ए सही है आपका, वर्नर अर्बर। इन्होंने ही रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज एंजाइम की खोज की है। रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज एंजाइम की खोज के उपरांत ही बायोटेक्नोलॉजी के क्षेत्र में महत्वपूर्ण क्रांति आई, जिसके द्वारा हम किसी भी प्रकार की जातियों में उसको हम जेनेटिकली मॉडिफाइड करने में सक्षम हुए हैं। इसी के द्वारा हाइब्रिड फसलें या डीएनए फ्रेगमेंट प्राप्त करने का जो है हमें जानकारी हासिल हुई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस दिया गया है, सिंगल सेल प्रोटीन का उत्तम उदाहरण है। तो सिंगल सेल प्रोटीन हम बात करते हैं जो एक कोशिकीय प्रोटीन हो और वह प्रोटीन का बहुत ही अच्छा स्रोत हो। तो इसमें आपके पास में चार विकल्प दिए गए हैं और आपको अगर इसका सही आंसर पता है तो हमें कमेंट करें। इसमें आपका ए नंबर पर दिया गया है स्पाइरुलाइना, बी दिया गया है सोया, सी दिया गया है दाल, डी दिया गया है मंड। तो इसमें आपका विकल्प नंबर ए सही है, स्पाइरुलाइना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस, राष्ट्रीय वन्य जीव अधिनियम पारित हुआ था। तो आपके पास में चार विकल्प हैं, यदि इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट करें। इसमें आप देख रहे हैं पहला नंबर दिया गया है ए नंबर पर उन्नीस सौ बहत्तर, बी दिया गया है उन्नीस सौ चौहत्तर, सी दिया गया है उन्नीस सौ छिहत्तर और डी नंबर दिया गया है उन्नीस सौ अठहत्तर। तो इसमें आपका विकल्प सही होता है विकल्प नंबर ए उन्नीस सौ बहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्कीस दिया गया है, भारत में अभ्यारण्यों की कुल संख्या कितनी है? तो भारत में अभ्यारण्यों की जो कुल संख्या है, यदि इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट करें। इसमें आपके पास में चार विकल्प हैं, यहाँ पर देख रहे हैं पहला ए विकल्प दिया गया है पाँच सौ पंद्रह, बी चार सौ अस्सी, सी पाँच सौ बीस, डी चार सौ नब्बे। तो इसमें विकल्प आपका सही है बी नंबर चार सौ अस्सी।
यहाँ पर नेशनल पार्क और जो है सेंचुरीज की बात अगर करें तो नेशनल पार्क ऐसे प्रिजर्वेटेड एरियाज होते हैं जिसमें मानव गतिविधियाँ प्रबंधित होती हैं और सेंचुरीज वो क्षेत्र होते हैं जिसमें मानव गतिविधियाँ प्रतिबंधित नहीं होती हैं। ये बाउंडेशन होता है कि कुछ भी किया जाए लेकिन उसमें जीवधारियों मीन्स जंगली जंतुओं को किसी भी प्रकार का नुकसान ना हो। यह नेशनल पार्क और सेंचुरीज में अंतर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बाईस दिया गया है, जरायुजी अंकुरण पाया जाता है। तो आपके पास में चार विकल्प हैं, यदि आपको आंसर पता है तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं।
इसमें आप देख रहे हैं
लवणोद्भिद पादप ऐसे पादप कहलाते हैं जो प्रायः समुद्री तटों पर दलदल वाले स्थान पर उगते हैं, जैसे पश्चिम बंगाल में सुंदरवन। इनके अलावा इनमें श्वसन मूल पाए जाते हैं और जरायुजता अंकुरण पाया जाता है, विविपैरस जर्मिनेशन होता है। यह लवणोद्भिदों का मुख्य लक्षण होता है। और इसमें आपका लक्षण पूछा गया है कि जरायुजी अंकुरण पाया जाता है तो कौन सा विकल्प सही होता है? आपका विकल्प नंबर ए सही होता है, लवण उद्भिद। बी जिसमें मरुद्भिद हम बात करते हैं, मरुद्भिद किसको कहते हैं? जो जीरोफाइटिक प्लांट होते हैं, जो रेगिस्तानों या बालू पर उगते हैं, जैसे आपका नागफनी। कीटभक्षी पादप किसे कहते हैं? जो कीटों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, जैसे आपका ड्रोसेरा। डी नंबर आपका परभक्षी है, जो जीवधारी अपना भोजन दूसरों से खा करके या भक्षण के उपरांत प्राप्त करते हैं, वो परभक्षी कहलाते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका विकल्प नंबर ए सही है, लवणोद्भिद।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तेईस दिया गया है, मधुमेह के इलाज में सहायक है। तो आपके पास में यहाँ पर चार विकल्प हैं, यदि इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसमें हम बात करते हैं मधुमेह के इलाज में सहायक कौन सा विकल्प आपका सही होता है। तब तक आप सोचें और इस बात को ध्यान से सुनें। मधुमेह किसे कहते हैं? मधुमेह वह एक रोग होता है जिसमें किसी भी जीवधारी या जंतु या प्राणी में अग्न्याशय ग्रंथि से स्रावित होने वाला जो हार्मोन्स होता है जिसे हम इंसुलिन कहते हैं, और एक हार्मोन स्रावित होता है जिसे हम ग्लूकेगॉन कहते हैं। तो इंसुलिन हार्मोन्स क्या करता है, जब कोई जीवधारी भोजन करता है तो वह ग्लूकोज के रूप में कोशिकाओं के पास पहुंचता है। उस ग्लूकोज को इंसुलिन आवश्यकता से अधिक ग्लूकोज को ग्लू आवश्यकता से अधिक ग्लूकोज को वह ग्लाइकोजन में बदल देता है, जिससे वह रुधिर के साथ छन करके यूरिन में ना जा करके शरीर में वह स्टोर रहता है। लेकिन इंसुलिन की कमी के कारण वह यूरिन के साथ शरीर से बाहर निकल जाता है, जिससे रोगी को फिर से भूख लग जाती है या उसकी कोशिकाओं को प्रचुर मात्रा में भोजन नहीं मिल पाता है। इस दशा को मधुमेह तथा इस रोग को मधुमेह कहते हैं। तो इसलिए इस रोग के लिए जिम्मेदार जो हार्मोन्स है वह आपका इंसुलिन है, इसलिए विकल्प आपका सही होता है सी, इंसुलिन हार्मोन्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौबीस, मधुमेह रोगियों के लिए इंसुलिन प्राप्त करते हैं तो कहाँ से प्राप्त करते हैं? यदि इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट ज़रूर करें। मधुमेह रोगियों में होता क्या है, इंसुलिन की कमी हो जाती है। अग्न्याशय ग्रंथि से स्रावित होने वाला जो इंसुलिन हार्मोन्स होता है यह यह कम स्रावित होता है। इसके लिए शरीर में उपस्थित ग्लूकोज जो होता है, जो आवश्यकता से अधिक होता है, इसे ग्लाइकोजन में बदल जाना चाहिए और वो नहीं बदलता है। तो इसकी पूर्ति के लिए, इस इंसुलिन की पूर्ति के लिए जो इंसुलिन प्राप्त किया जाता है वह कहाँ से प्राप्त किया जाता है? तो वह जानवरों के अग्न्याशय से प्राप्त किया जाता है। इसलिए आपका विकल्प नंबर बी सही होता है, जानवरों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, रोजी क्या है? तो यहाँ पर आपके पास में चार विकल्प हैं। ए दिया गया है गाय, बी भैंस, सी बकरी, डी मुर्गी। तो इसमें से अगर आपको आंसर पता है तो यहाँ पर कमेंट करें। रोजी क्या है? रोजी जो है, आपने यहाँ पर पारजीनी का नाम सुना होगा जिसको ट्रांसजेनिक बोलते हैं। यह बायोटेक्नोलॉजी की देन है। पारजीवी पारजीनी जो गाय है वह एक रोजी के नाम से जानी जाती है। रोजी के दूध में अल्फा लैक्टो एल्ब्यूमिन पाया जाता था, जो एक विशिष्ट प्रकार की प्रोटीन्स है, जो मानव शिशु हेतु अत्यधिक संतुलित पोषक तत्व है और यह साधारण गाय के दूध में नहीं मिलता था।
और इसीलिए इसकी प्रजाति की बात कही जाए तो रोजी क्या है? तो रोजी एक गाय है, इसलिए आपका विकल्प ए सही होता है, गाय। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, चेचक के टीके का निर्माण किया है। तो आपके पास चार विकल्प हैं, यदि इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट जरूर करें। यहाँ पर चेचक के टीके का निर्माण इंग्लैंड के वैज्ञानिक एडवर्ड जेनर नामक वैज्ञानिक ने किया था। तो यहाँ पर विकल्प आपका सही होता है ए, जेनर। क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, मियादी बुखार होता है। अब अगर यहाँ पर बात करें, लिखा हुआ है क्वेश्चन मियादी बुखार होता है, तो मियादी बुखार आपको बताना है किससे होता है। यदि इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट जरूर करें। इसमें आपके पास में चार विकल्प हैं। ए नंबर दिया गया कवक से, बी जीवाणु से, सी विषाणु से, डी प्रोटोजोआ से। तो यहाँ पर मियादी बुखार को अगर हम बात करें तो टाइफाइड भी कहते हैं। यह साल्मोनेला टाइफी नामक पैथोजेंस के कारण होता है। और इसके टेस्ट की बात करें, रोग की पहचान हेतु जो टेस्ट करवाते हैं उस टेस्ट का नाम है विडाल टेस्ट। इसमें होता क्या है कि इसकी रोकथाम के लिए टीके लगवाना चाहिए। और यहाँ पर क्वेश्चन पर ध्यान दें, क्वेश्चन आपका पूछ रहा है मियादी बुखार होता है, तो मियादी बुखार अभी तक आपको पता हो चुका होगा कि किसके कारण होगा। तो यदि इसका आंसर आपको पता हो गया है तो कमेंट करें, अन्यथा हम इसको बताते हैं। यह मियादी बुखार जो होता है यह एक जीवाणु जनित बीमारी है। और यदि आपको कन्फ्यूजन रहता है कि कौन सी बीमारी जीवाणु जनित है और कौन सी जी बीमारी जो है विषाणु जनित है, तो इसके पहले हमारी वीडियोज़ में जीवाणु जनित रोगों की ट्रिक और विषाणु जनित रोगों की ट्रिक बताई गई है, जिससे एक बार पढ़ने से आपका कन्फ्यूजन हमेशा के लिए मिट जाएगा। और अब कभी ऐसा नहीं कहेंगे कि हमें ये याद नहीं है कि यह जीवाणु से होने वाली बीमारी है या विषाणु से होने वाली बीमारी है, क्योंकि उसमें लगभग लगभग सभी बीमारियों की ट्रिक बताई गई है उसे याद करने के लिए। थोड़ा सा हिंट्स हम बता देते हैं, उसमें ट्रिक्स आपको दिखेगी एपो चेरे डेजू हेके एन पर पीछो खड़ा, और ये हो जाती है आपकी वायरस यानी कि विषाणु जनित रोगों की जो ट्रिक है याद करने की। और जीवाणु जनित रोगों की जो ट्रिक है टीबी कोगो निट डिस्प्ले कौका टापिंग बामे। इस तरह से ट्रिक आपका उसमें उस वीडियो में एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगा, तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखें अगर आप कंफ्यूज होते हैं जीवाणु जनित और विषाणु जनित बीमारियों के नाम याद रखने में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, अमीबीय पेचिश होती है। तो यहाँ पर आपको बताना है अमीबीय पेचिश जो होती है वह किसके कारण से होती है। आपके पास में चार विकल्प हैं, यदि इसका आंसर आपको मालूम है तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। ए नंबर दिया गया है amoeba, B euglena, C entamoeba, D ascaris. तो इसमें आपका विकल्प सही होता है C number entamoeba. Entamoeba histolytica के कारण ही अमीबीय पेचिश होती है और यह प्रोटोजोआ संघ का प्राणी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतीस, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की खोज किसने की? तो इसमें आपके पास में चार विकल्प हैं, यहाँ पर कौन सा आंसर सही होगा आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। इसका आंसर सुनने से पहले आप सबसे पहले समझ लें कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या होती है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग को डीएनए अंगुली छापी भी कहते हैं। इस तकनीक का विकास सर्वप्रथम एलेक जेफरे नामक वैज्ञानिक ने किया था। इसमें बताया जाता है कि समरूप जुड़वा सदस्यों को छोड़कर कोई भी व्यक्ति एक व्यक्ति का डीएनए जो फिंगरप्रिंटिंग होती है दूसरे व्यक्ति से मैच नहीं कर सकता है। डीएनए डीएनए जो होता है भिन्नता के कारण ही विभिन्नताएं उत्पन्न करता है और यहाँ पर डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का उपयोग जो है जैसे किन किन पदार्थों के द्वारा किया जा सकता है। तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की जांच जो है वह ब्लड से, बाल पुटक से, त्वचा से, लार से, शुक्राणु से, अस्थि से, दांत आदि से प्राप्त किए जा सकते हैं। इनका उपयोग जो है पितृत्व विवाद, अपराध या अपराधियों के पहचानने में इसका बहुत ही व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर आपका है तीस, समारंभन कोट है। तो इसमें आपके पास में चार विकल्प हैं। यहाँ पर अभी तक जो अनुवांशिक कूट ज्ञात हैं वो चौंसठ चौंसठ हैं, सिक्सटी फोर हैं। इनमें से एक समारंभन कूट है। तो यहाँ इस क्वेश्चन में आपको समारंभन कूट बताना है, कौन सा विकल्प सही होगा। यदि इसका आंसर आपको पता है तो इसमें आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। यहाँ पर समापन कोड किसको कहते हैं, जिन्हें समाप्ति कूट भी कहा जाता है। तो समाप्ति कूट जो होता है U A A, U A G, U G A होते हैं। तो यहाँ पर आप मिला चुके होंगे और इसमें इसलिए आपका विकल्प सही होता है ए। ए नंबर का आप यहाँ पर कूट देख रहे हैं ए यू जी, जो कि एक समारंभन कूट है, मीन्स विकल्प आपका ए सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतीस पर ध्यान दें, गुणसूत्रों का निर्माण होता है। तो यहाँ पर गुणसूत्रों का निर्माण किससे होता है, कौन सा विकल्प सही है, यहाँ पर ध्यान दें।
लिखा हुआ है यूक्रोमैटिन से या हेट्रोक्रोमैटिन से या या व बी मीन्स यूक्रोमैटिन और हेट्रोक्रोमैटिन दोनों से, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका विकल्प सही होता है विकल्प नंबर सी, ए व बी मीन्स गुणसूत्र का जो निर्माण होता है वह यूक्रोमैटिन तथा हेट्रोक्रोमैटिन दोनों से होता है। इसीलिए इसको जब ये हल्के रंग के होते हैं तो इन्हें यूक्रोमैटिन और जब गहरे रंग के होते हैं तो इन्हें हेट्रोक्रोमैटिन के नाम से पुकारा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बत्तीस दिया गया है, डाउन सिंड्रोम होता है। तो डाउन सिंड्रोम इक्कीसवीं जोड़ी के समजात गुणसूत्र ट्राइसोमिक होने के कारण हो जाता है। इसमें गुणसूत्र जो होते हैं, गुणसूत्रों की संख्या सैंतालीस हो जाती है और इसमें चेहरा जो होता है मंगोलियों की तरह हो जाता है, जीभ मोटी हो जाती है, कद छोटा हो जाता है, इसीलिए इस रोग को मंगोलियन जड़ता भी कहा जाता है। तो यहाँ पर विकल्प की बात करें तो इसमें विकल्प नंबर सी आपका सही होता है, इक्कीसवीं जोड़ी पर। क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तैंतीस दिया गया है, मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं? तो यहाँ पर आपके पास में चार ग्रंथियाँ हैं, इसमें कौन सा विकल्प सही है? यदि इसका आंसर आपको पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसमें अधिवृक्क जो ग्रंथि है यह किडनी वृक्क या जिन्हें हम गुर्दे कहते हैं उनके पास पाई जाती है, टोपी सदृश संरचना होती है। पीयूष ग्रंथि यह मस्तिष्क के पश्च भाग में पाई जाती है, जो समस्त अंतःस्रावी ग्रंथियों का नियंत्रण तथा नियमन करती है, इसीलिए इसको जो है मास्टर ग्लैंड या मास्टर ग्रंथि कहते हैं। अतः विकल्प आपका बी नंबर सही है। मास्टर ग्रंथि जो है किसको कहा जाता है? पीयूष ग्रंथि को कहा जाता है, जो दिखने में मटर के बीज के आकार की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर चौंतीस दिया गया है, डीएनए में कौन सी शर्करा पाई जाती है? तो डीएनए के पूरे नाम की बात करें तो डीएनए का पूरा नाम डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक अम्ल होता है। तो इसमें यहाँ पर आप देख रहे हैं चार विकल्प दिए गए हैं, राइबोज, डीऑक्सी राइबोज, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो विकल्प नंबर आपका जो है बी सही है, डीऑक्सी राइबोज शर्करा पाई जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर पैंतीस। क्वेश्चन दिया गया है, पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। तो पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? आपके पास में चार विकल्प हैं। यदि आपको आंसर पता है तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। यह वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर है आपका पाँच जून। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को मनाया जाता है। यह वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इसे शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.